प्रदान मंत्री जी मैं रौशनी राजक्य कन्या इंटर कॉलिज विजे नगर गाजियबाद उत्तर प्रदेश में ग्यारविक अक्षा की छात्रा हूं मान्यवर मेरा प्रशनी यह है कि मुझे आज चार रहे है कि क्या छात्र परिक्षा से डरते हैं या अपने माता पिता और शिक्षकों से क्या हमें परिक्षा को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए जैसे कि हमारे माता पिता या शिक्षक हमसे उम्मीद करते हैं या बस त्योहारों की तरह उनका आनंद लें किरपया हमारा मागदर्शन करें धन्यवाद थैंक यू रोशनी पांच नदियों के छेत्र गुरों की भूमी स्थित समरिध राज पंजाब के भटिंदा से दस्वी की चात्रा किरण प्रीट इसी विशय पर अपना प्रश्न पूछना चाहती हैं किरण प्रीट क्रिपया अपना प्रश्न पूछें Good Morning Honourables Prime Minister Sir My Name is Kieran Preet Kaur Of Class 10 I study in Doon Public Senior Secondary School Kalyan Subkhak District Bathinda Punjab Sir My question to you is How do I deal with my family's disappointment If my results are not good I don't have negativity Against my parents because I know they need more reassurance than I do. Thank you, sir. Please guide me. धन्यवाद किरनप्रीट, Honorable Prime Minister, Sir, Like many of us, Roshni and Kiranpreet also find it a challenge to deal with the expectations of their parents and teachers. We look forward to your advice. Honorable Sir. So, Roshni, क्या कारण है कि आपने जब इस सवाल पूछा है, तो सबसे ज़्यादा तालिया बजी, क्या कारण है? मुझे लगता है कि आपने सवाल स्टूडर्ट के लिए रही पूछा है. आपने बड़ी चतुराई से पेरेंट्स और टीचर के लिए पूछा है. और मुझे लगता है कि आप चाहती है कि मैं आज यहां से हरे एक की पेरेंट्स को और टीचर को कुछ यहां से कह दूँ ताकि आपके खावा जाए. इसका मतलब कि आप पर प्रेसर है टीचर का आप पर प्रेसर है परेंट्स का और इसके आपको उल्जन है कि मैं मेरे लिए कुछ करूं कि उनके कहने पर करूं. अब उनको समझाने पा रहे हैं और मैं अपना छोड़ने पा रहा हूँ. यह आपकी चिंदा मैं महसूस कर रहा हूँ. मैं सबसे पहले तो पैरेंट्स को और टीचर्स को यह जरूर कहना चाहूंगा कि कृपा करके आप मन में सपने लेकर के जीते हैं या तो जो सपने आपके खुद के अधूरे रह गए हैं आप जो करना चाहते थे अपने विद्यार्थी काल्म हैं आप जो अपने जीवन में करना चाहते थे वो नहीं कर पाए और इसलिए दिन रात आपको लगता एक बस इसको तो वो बना के रहूंगा. यानि आप अपने मन की बातों को अपने सपनों को अपनी अपेच्छाओं आकांशाओं को अपने बच्चे में एक पकार से इंजेक करने की कोशिश करते हैं. बच्चा आपको रिस्पेक्ट करता है, माबाप की बात को बहुत महत्पद देता है, दूसरी दर टीचर कहते हैं, देखे तुम्हें यह करना है, तुम यह करो, हमारी स्कूल में तो यह है रहता है, हमारी तो यह परमपरा है, आपका मन को तीसरा ही करता है, और ज्यादा त पड़ता है यह उसके लिए बहुत बड़ी चिंदा का विश्य होता है और इसलिए पुराने जवाने में टीचर का परिवार से संपर्ट रहता था परिवार के हर लोग को टीचर जानते थे और परिवार भी अपने बच्चों के लिए क्या सोता है उसे टीचर परीचित होते टीचर क्या करते हैं कैसा करते हैं वो उसे प्रिचित होते थे यह एक प्रकार से शिख्षा एक चाहे स्कूल में चलती हो और शिख्षा घर में चलती हो हर कोई एक ही प्लेक्फॉर्म पर होता था और उसके कारण अब क्या हुआ है बच्चा दिन भर क्या करता है माबाप को समय नहीं है जानते नहीं है टीचर को सिलेबस से लेना देना है मेरा सिलेबस पूरा हो गया मेरा काम हो गया मैंने अच्छी तरह से पढ़ाया बहुत मैनत करके पढ़ा थे ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ा थे लेकिन उसको लगता है कि मे हो या टीचर्स हो या स्कूल का एंवार्मेंट हो हम बच्चे के शक्ति और उसकी सीमा है उसकी रूची उसकी प्रवृत्ति उसकी अपेक्षा उसकी अकांख्षा इन सब को बारीकी से अफ्जर्व नहीं करते हैं उसको जानने समझने का प्रयास नहीं करते हैं और हम उसको धका मारते जाते हैं तो कहीं ने-कहीं वो लड़करा जाता है और इसलिए मैं रोशनी के माध्यम से सभी पैरेंट्स को सभी टीचर्स को कहना चाहूंगा कि आप अपने मन की आशा अपेक्षा के नुसार अपने बच्चों पर बोज बढ़ जाएं इससे बचने का प्रयास करें उनकी और हर बच्चे के पांच एक स्ट्रेंट होती है हर माबाप को सुकारना होगा कि आपके तराजू में वो फिट हो या नहों लेकिन प भी है यह यह आपकी कमी है कि आप उसके सामर्थों को पहचान नहीं पाते हो यह आपकी कमी है कि आप उसके सपनों को समझ नहीं पा रहे हो और इसलिए दूरी वही से बन जाती है और मैं चाहूंगा बच्चों से कि आप प्रेशर के बीच भी अब ये तो मैं नहीं कहूँगा माबाप का मत सुनो मैं ये तो नहीं कहूँगा टीचर की बात मत सुनो ये तो सला ठीक नहीं होगी सुनना तो है है वो जो कहते उसको समझ रहा है लेकिन हमें उन चीजों को स्विकार करना है जो हमारे भीतर भाव सहज रुप से आपने देखा हुआ का धर्ती भी वैसे तो निरीजीव लगती है एक बीज बोएंगे तो उसमें से कुछ नहीं निकलता है लेकिन उसी धर्ती पर दूसरा बीज बोएंगे तो बहुत कुछ निकल के आता है है बहुत बड़ा बटर ब्रक्ष बन जाता है दोस्त धर्ती का नहीं है कौन सा बीज बोया है उसपर है और इसलिए आपको पता है कि कौन सी चीज आप आसानी से add up कर लेते हैं कौन सी चीज आपको मन के साथ एकджनम उसमें आगे बढ़ जाते हैं अप जी जान से उसमें जिटते जाएए आपको कभी बोज महसुस नहीं होगा और शुरू में साइट शुरू में रुकावट आएगी लेकिन बाद में परिवार गर्व करने लग जाएगा हाँ हम तो सोचते हैं कि इसमें ये बहुत अच्छा किया आज तो हमारा नाम रोशन हो गया चार लो अतिरिक्ते उमंग के साथ जो मिनिमम्म रिक्वार्मेंट है उसको पूरा करते हुए अतिरिक्ते जो सामर्त है उससे जोडते हुए आगे बढ़ेंगे आपको बहुत फैदा होगा